नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप सब लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी बेहतरीन तरीके से चल रही होगी। तो साथियों, आज हम लोग बात करने वाले हैं Oral History Writing के बारे में। तो यदि आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में bell icon को प्रेस कर लीजिए। चलिए आज के वीडियो की हम लोग शुरुआत करते हैं। तो जैसा कि आपने थंबनेल को देखा होगा, आज हम लोग बात करने वाले हैं Oral History Writing के बारे में। तो यदि संक्षिप्त में हम लोग बात करना चाहें तो इस विषय पे हम लोग क्या-क्या बात करने वाले हैं, यदि पॉइंट वाइज देखें तो हम लोग सबसे पहले बात करेंगे Oral History Writing के क्रिएशन के बारे में कि Oral History Writing का क्रिएशन कब हुआ, कैसे हुआ और कहाँ से चल करके आया। उसके बाद हम लोग यह भी बात करेंगे कि Oral History Writing जो है वो किस हिस्ट्री राइटिंग का पार्ट है, इसके बारे में बात करेंगे। तीसरी बात हम लोग यह करेंगे कि Oral History Writing को आप कैसे पहचान सके कि Oral History Writing का हिस्सा है। चौथे नंबर पे बात करेंगे Oral History Writing से जुड़े हुए हिस्टोरियंस के बारे में। पांचवें नंबर पे बात करेंगे हम लोग Oral History Writing के जो चैलेंजेज हैं और उसमें जो अपॉर्चुनिटीज़ है उसके बारे में बात करेंगे। और लास्ट में हम लोग बात करेंगे Oral History Writing से जुड़े हुए महत्वपूर्ण किताबों के बारे में। और इन, अ, तमाम सारे पहलुओं पे चर्चा करने के बाद भी यदि आपको लगता है कि Oral History Writing का यह हिस्सा छूट गया है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएंगे। आपको पहले ही एडवांस में मैं thank you बोल दे रहा हूं। तो चलिए फिर वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो देखिए साथियों, यदि आपको Oral History Writing समझना है तो उससे पहले आपको समझना होगा local history writing, क्योंकि Oral History Writing जो है वह local history writing का ही एक पार्ट है। इसलिए हम लोग सबसे पहले समझेंगे कि local history writing कब शुरू हुआ, कहाँ से शुरू हुआ और local history writing के और कितने पार्ट्स हैं इसके बारे में। तो देखिए, यदि हम लोग लोकल हिस्ट्री की बात करें तो देखिए local history writing की जो शुरुआत है वह एटीन्थ और नाइनटीन्थ सेंचुरी में मूल तौर पे हो रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने हाईलाइट किया है और local history writing की शुरुआत एटीन्थ और नाइनटीन्थ सेंचुरी में मूल तौर पे हो रहा है। किनके द्वारा? लोकल इलिट्स के द्वारा। लोकल इलिट्स कौन है? लोकल का मतलब यहाँ पे है ज्योग्राफिकली, यानी कोई छोटा सा इलाका, स्मॉल विलेज या छोटा सा कस्बा, उस कस्बे में रहने वाले इलिट लोग, इसीलिए उनके लिए टर्म यूज किया गया है लोकल इलिट्स। तो एटीन्थ और नाइनटीन्थ सेंचुरी में ब्रिटेन, फ्रांस और यूनाइटेड स्टेट्स में स्पेशली Local history writing की शुरुआत की गई। किनके द्वारा? लोकल इलिट्स के द्वारा। और 1860 के बाद यानी 1860 के बाद जो है इसमें बहुत सारे हिस्ट्री ग्रुप जो है local history writing के ग्रुप में ही इमर्ज होकर के आगे चल करके आए। इसमें यदि हम लोग बात करें कि local history writing में और कौन-कौन सा उसका पार्ट हो सकता है, तो local history का एक पार्ट होता है Oral History, जिसके बारे में हम लोग आज बात करने वाले हैं, और दूसरा इसका पार्ट है माइक्रो हिस्ट्री। इसीलिए local history writing में जो हमें एलिमेंट्स देखने को मिलेंगे वो सारे एलिमेंट्स कहीं ना कहीं आपको Oral History Writing में भी देखने को मिलेंगे, लेकिन कुछ अंतर के साथ, कुछ भिन्नताएं उसमें मौजूद रहेंगी, कुछ डिफरेंसेस रहेंगे। इसके अलावा माइक्रो हिस्ट्री भी जो है local history का ही एक अभिन्न हिस्सा है। तो माइक्रो हिस्ट्री के बारे में भी जब हम लोग पढ़ेंगे तो उसमें भी हमें local history से जुड़े हुए एलिमेंट्स की चर्चा करेंगे, वहाँ पर उसके तत्व भी आपको देखने को मिलेंगे। इसीलिए यदि हम लोग Oral History Writing की बात करें तो local history writing को समझना हमारे लिए उतना ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तो देखिए एटीन्थ है नाइनटीन सेंचुरी की बात है और यह ओरल local history जो है वह शुरू हो रहा है ब्रिटेन, फ्रांस और यूनाइटेड स्टेट्स जैसे कंट्रीज़ में या कॉन्टिनेंट्स में आप कह सकते हैं। तो यदि Oral History की बात कर रहे हैं हम लोग तो एक अंदाज़ा लगा सकते हैं हम लोग कि उसका समय या उसके डेट क्या हो सकता है शुरुआत होने का। तो यदि एटीन्थ और नाइनटीन सेंचुरी में वहाँ पे हो रहा है तो आप यह मान करके चलें कि local history जब शुरू होगा, जब वो फ्लो में आएगा और जब वो क्लाइमेक्स पे जाएगा, तब फिर उसी का एक सब पार्ट Oral History Writing के रूप में आगे क्रिएट होकर के हमारे पास चल करके आएगा। इसीलिए एग्जैक्ट डेट का पाना मुश्किल है। इसीलिए यदि डेट की बात हो तो आप लोग यूज कर सकते हैं नाइनटीन सेंचुरी या ट्वेंटी सेंचुरी आप यूज कर सकते हैं Oral History Writing के क्रिएशन के टाइम के रूप में। इसके बारे में माना जाता है साथियों कि एक व्यक्ति था जो गोल्ड नाम का, वो व्यक्ति होमलेस था और न्यूयॉर्क के, न्यूयॉर्क जो शहर है उसके गलियों में, स्ट्रीट में रहा करता था। बाद में उसने क्या किया कि वो जहाँ जहाँ यात्रा किया था उन अपने यात्राओं की कहानी को आगे चल करके एक किताब के रूप में लिखा, या फिर आप कह सकते हैं एक मैन्युस्क्रिप्ट के रूप में लिखा, जिसका नाम पड़ा an oral history of our time. और यह माना जाता है कि यही जो है कहीं ना कहीं Oral History Writing की शुरुआत है। प्रोफेशनली नहीं है, लेकिन एक बेसिक शुरुआत यहाँ से मानी जा सकती है। उसके अलावा इसमें बताया गया कि यह व्यक्ति जो जो गोल्ड ने लिखा अपनी कहानी के बारे में, अपनी यात्राओं के बारे में, उसमें कम से कम जो है थाउजेंड्स ऑफ रिकॉर्डेड कॉन्वर्सेशंस है और अलग-अलग विषय पे, यानी अलग-अलग लोगों से अलग-अलग विषय पे बात किया और उसको कॉन्सिस्ट कर करके, उसको कंपाइल कर करके एक मैन्युस्क्रिप्ट का फॉर्म दिया जिसका नाम रखा an oral history of our time. और इसके बारे में माना भी जाता है इस किताब के बारे में कि Oral History Writing के बुकिश वर्ल्ड में, यानी उनका जो पूरा बुक लिस्ट है उसमें अभी तक का ये सबसे लंबा मैन्युस्क्रिप्ट है। तो एक बेसिक शुरुआत यहाँ से मानी जाती है। उसके अलावा Oral History Writing को ही आगे बढ़ाने के लिए इंस्टीट्यूट ऑफ हिस्टोरिकल रिसर्च की स्थापना की गई थी 1921 में ब्रिटेन में। इसको आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि इंस्टीट्यूट ऑफ हिस्टोरिकल रिसर्च पहले से ही चल रहा था और 1921 में वहाँ पर Oral History Writing से जुड़े हुए पढ़ाई की शुरुआत हो गई। उसके अलावा school of Scottish studies, Scottish का मतलब स्कॉटलैंड से है, यानी जैसे इंडियन स्टडीज़ है तो इंडियन लोगों के बारे में अध्ययन, उसी तरीके से स्कॉटिश स्टडीज़ है तो 1951 में वहाँ पे शुरू हुआ, यानी स्कूल ऑफ स्कॉटिश स्टडीज़ में Oral History Writing से संबंधित पढ़ाई की शुरुआत आप कह सकते हैं कि 1951 में शुरू हुई। उसके अलावा यदि हम लोग इंडिया में बात करें तो इंडिया में काफ़ी, अ, देर बाद आया, काफ़ी समय के बाद आया। आप देख सकते हो कि 1960s के बाद 1970s के डिकेड में हमारे पास सबाल्टर्न हिस्ट्री राइटिंग भी शुरू होता है। 1970 या फिर आप 1980 कह सकते हैं। इस दौर में हमारे यहाँ सबाल्टर्न historiography भी शुरू हो रहा है। यानी कि 1960s के बाद का जो डिकेड है वो कहीं ना कहीं हमारे यहाँ हिस्ट्री राइटिंग में नए नए स्कूल्स को नए नए अप्रोचेज के साथ लेकर के आ रहा है। और उसी कड़ी में, इतिहास लेखन की उसी श्रृंखला में, उसी सीरीज में एक नया नाम है जिसे हम लोग Oral History Writing के नाम से जानते हैं। तो आप यहाँ पे 1960s भी यूज कर सकते हैं, 70s भी कह सकते हैं और 80s भी कह सकते हैं। डिफिनेशन की बात करें कि आप कैसे, अ, कह सकते हैं कि यह Oral History है, मतलब कैसे आप समझ सकते हैं देख करके कि Oral History है, या फिर Oral History Writing हम लोग कैसे, मतलब किसे कहेंगे, वह डिफिनेशंस के बारे में यदि हम लोग समझने की कोशिश करें तो वह यह हो सकता है कि Oral History Writing जो है वह प्री मॉडर्न और मॉडर्न पीरियड के बीच एक ब्रिज का काम किया है, एक सेतु है, एक पुल का काम किया है, एक कनेक्टिविटी इस्टेब्लिश करने का काम किया है। इसका मतलब क्या है साथियों, प्री मॉडर्न और मॉडर्न पीरियड के बीच ब्रिज का काम करने का अर्थ क्या है? इसका मतलब यह है कि प्री मॉडर्न का मतलब यह है कि आप मान करके चले, मॉडर्न पीरियड हम लोग मान के चलते हैं कॉलोनियल पीरियड को ही, तो, अ, मॉडर्न पीरियड से पहले हिस्ट्री राइटिंग में जो एलिमेंट्स या जो मेथोडोलॉजी यूज किए जा रहे थे और मॉडर्न पीरियड में जो रिसर्च मेथड और जो methodologies हम लोग यूज करने लगे हिस्ट्री राइटिंग में, उन दोनों के बीच सामंजस्य स्थापित करने या फिर उन दोनों के बीच एक रिलेशन इस्टेब्लिश करने के लिए Oral History Writing चल करके आया। या फिर इसको दूसरे अर्थ में कह सकते हैं कि Oral History Writing जो है वो प्री मॉडर्न रिसर्च मेथड्स और मॉडर्न पीरियड में जो रिसर्च मेथड्स क्रिएट हुए उन दोनों के बीच का नाम Oral History है। यानी कि Oral History Writing को लिखने के लिए प्री मॉडर्न टेक्नोलॉजीज मतलब प्री मॉडर्न रिसर्च मेथड्स और मॉडर्न पीरियड के रिसर्च मेथड्स, इन दोनों का प्रयोग किया गया है। समझ में आ रही बात? दूसरी बात, प्री लिटरेट और लिटरेट पीरियड। प्री लिटरेट और लिटरेट पीरियड का मतलब क्या है? इसको प्री लिटरेट और लिटरेट पीरियड नहीं समझ करके आप ये समझें, जैसे यहाँ पे इन्होंने स्पष्ट भी किया है, ये देखिए कि पूर्व साक्षर संस्कृति यानी कि मतलब अनपढ़ लोग और पढ़े लिखे लोग, इन दोनों के बीच, मतलब जब हमारे यहाँ पढ़ाई शुरू हुआ और जब पढ़ाई नहीं थी, इन दोनों के बीच का हिस्ट्री लिखने में Oral History Writing जो है हमें कहीं ना कहीं हेल्प किया है। यानी कि यह दोनों के बीच फिर से एक बार ब्रिज का काम कर रहा है। यानी Oral History Writing में पढ़े लिखे लोग भी हैं और वो लोग भी हैं जिनका पढ़ाई लिखाई से वास्ता नहीं रहा, या फिर हिंदी शब्दावली में जिनके लिए हम लोग मतलब निरक्षर शब्द यूज करते हैं। तो यहाँ पर शब्द यूज किया गया है साक्षर और पूर्व साक्षर संस्कृति, यानी जो एक लिटरेट कल्चर और एक इलिटरेट कल्चर जो था, या फिर आप कह सकते हैं बिफोर लिटरेट कल्चर, तो उन दोनों के बीच Oral History Writing ने एक बैलेंस बनाने का काम किया और एक कनेक्टिविटी क्रिएट करने का काम किया है। तीसरे नंबर पे आप बात कर सकते हैं व्यक्ति और समूह के बीच, व्यक्ति और समूह, यानी यहाँ पर आप देख सकते हैं इंडिविजुअल और कलेक्टिव, इन दोनों के बीच सामंजस्य नहीं कहेंगे, यहाँ पर इन दोनों के बीच संबंध स्थापित करने में या फिर इंडिविजुअलिटी को भी और कलेक्टिव फैसले, इन दोनों चीजों को, इन दोनों मेथड को यूज किया गया है Oral History Writing में। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे यदि आप Oral History Writing के तहत आप किसी गांव में इंटरव्यू कंडक्ट करने जाते हैं तो आप अकेले रहते हैं, लेकिन आप वहां पर दस लोगों से बातचीत करते हैं, तो यही जो तरीका है कि यह जो है इंडिविजुअल है और यहाँ पर कलेक्टिव फैसले हैं, यानी कलेक्टिव ओपिनियंस हैं। और यहाँ से जो आप डेटा कलेक्ट करके जो आप हिस्ट्री लिखते हैं, तो चूंकि आपका मेन सोर्स ओरल सोर्स ही है तो वह Oral History का ही हिस्सा होगा।
तो व्यक्ति और समूह के बीच भी जो है एक संबंध और एक रेखा जो खींची हुई है, उस रेखा को पाटने का काम किया है मौखिक इतिहास ने, Oral History Writing ने। उसके साथ साथ विषय और लेखक के बीच की रेखा को भी इन्होंने पाटने का काम किया है या फिर उन दोनों के बीच एक कनेक्टिविटी क्रिएट करने का काम किया है। यहाँ तक क्लियर है? ठीक है। लेकिन उसके बाद भी यह कहा जाता है कि Oral History Writing जो है वह उसमें पूरा मतलब पूरी तरीके से पोरस है। पोरस कहने का मतलब क्या है कि वह बहुत ज़्यादा उसमें छिद्र है। छिद्र मतलब जैसे जिसको हम लोग छेद भी कहते हैं, मतलब यह कि एक सॉलिड हिस्ट्री राइटिंग नहीं है। जैसे हिस्ट्री के बारे में कहा जाता है कि दो बेसिक चीजें होती हैं, एक क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर और एक फैक्ट। यानी फैक्ट और क्रोनोलॉजी को यदि हम लोग हिस्ट्री से हटाएँ तो उसका बेस खराब हो सकता है। इसीलिए जब Oral History Writing में हम लोग बात करेंगे तो आप देखिएगा कि उसका चूंकि सोर्स कलेक्ट करने का मुख्य जो माध्यम है वह ओरल इंटरव्यूज हैं, तो उसमें क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर का अभाव दिखता है। इसीलिए कहीं पर सॉलिड है और जहां पर ओरल ओरल इंटरव्यूज नहीं मिले तो वहां पे पोरस है, फिर सॉलिड है, फिर पोरस है। तो इसीलिए कई सारे हिस्टोरियंस ने, जो दूसरे ग्रुप के हिस्टोरियंस थे, उन्होंने कहा कि Oral History Writing तो कोई हिस्ट्री राइटिंग ही नहीं है, यह पूरी तरीके से फुल ऑफ पोरस है, यानी छिद्रों से भरा हुआ है, छेद ही छेद है इस हिस्ट्री राइटिंग में। उसके अलावा कई सारे लोगों ने कहा कि यह तो बिल्कुल Oral History Writing बिल्कुल यही है कि आप कैमरा लेकर के और माइक लेकर के निकल जाइए और आप लोगों का इंटरव्यू लीजिए और फिर आप उसको आप लिख दीजिए, यही तो Oral History Writing है, और फिर आप अपने वीडियो को उस आर्काइव में डाल दीजिए। इस तरीके के भी कई सारे एलिगेशंस लगे। हालांकि यह जो इंटरव्यू कंडक्ट करने का जो मतलब इस सोर्सेज के लिए यह जो मेथड है, यह Oral History Writing का बेस है। आगे बढ़ते हैं। आगे चल करके जब इतने सारे एलिगेशंस आए तो डिफिनेशंस को और डिफाइन करने के लिए जो है एक व्यक्ति चल करके आया जो हिस्टोरियन है, जिसका नाम है रोनाल्ड जे ग्रेले। इसने किताब लिखी Oral History, इसने एडिट किया है, किताब है केली बॉन्ड का, केली बॉन्ड का encyclopedia of historians and historical writing. यह 1999 में, 1999 में यह चल करके आया। तो इसमें रोनाल्ड जे ग्रेले ने Oral History Writing को अपने तरीके से डिफाइन किया, यानी जो कुछ कंफ्यूजन पैदा हो रहा था और जो दूसरे हिस्ट्री राइटिंग के जो हिस्टोरियंस थे वह जो इसको अपने तरीके से डिफाइन कर रहे थे, उनको जवाब देने का काम किया रोनाल्ड जे ग्रेले ने। तो रोनाल्ड जे ग्रेले जो हैं वह Oral History को डिफाइन करते हुए कहते हैं कि दूसरे लोगों के लिए जो Oral History है वह केवल और केवल जीवन का इतिहास है, कि आप अपना जीवन का इतिहास लिख दीजिए, हिंदी में जीवन वृत्त कहते हैं, या फिर आप अपने जीवन की समीक्षा लिख दीजिए, या फिर अपने जीवन के में जितनी भी घटनाएं घटी उसको एक ऑर्डर में फॉलो करके आप लिख दीजिए, यही Oral History Writing है। ऐसा रोनाल्ड जे ग्रेले ने कहा कि Oral History Writing के बारे में कुछ लोग ऐसा सोचते हैं। फिर कहा कि इसके अलावा कुछ लोग यह सोचते हैं कि केवल और केवल इंटरव्यू, साक्षात्कार जिसको हिंदी में बोलते हैं, यानी इंटरव्यू करने, अ, कंडक्ट करो और फिर डेटा कलेक्ट करो और फिर उसको आर्काइव में रख दो आर्काइवल रिकॉर्ड के लिए, और फिर आप उसी आर्काइवल रिकॉर्ड का यूज करके जो है आप हिस्ट्री लिख दो, यही Oral History है। लेकिन इन्होंने कहा कि conduct interviews for particular publication और पब्लिक हिस्ट्री प्रोजेक्ट्स, यानी Oral History जो है हम उसमें इंटरव्यू कंडक्ट किसी पार्टिकुलर पब्लिकेशन के लिए या फिर किसी पार्टिकुलर प्रोजेक्ट के लिए, बहुत सारे जैसे रिसर्च प्रोजेक्ट होता है जिसमें अलग-अलग विषय पे, अलग-अलग टॉपिक पे, अलग-अलग मुद्दे पे काम किया जाता है, आप उस प्रोजेक्ट के तहत काम करते हैं। तो यह कह रहे हैं कि हम लोगों ने या फिर oral his-, Oral History Writing में हिस्ट्री के बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स के लिए भी इंटरव्यू कनेक्ट किए जाते, कंडक्ट किए जाते हैं और फिर उस डेटा का यूज़ किया जाता है Oral History Writing के लिए। उसके साथ-साथ यह कहते हैं कि Oral History Writing सिर्फ इंटरव्यू कंडक्ट करने का नाम नहीं है। जो लोग कह रहे हैं उन्हें मैं बता देना चाहता हूं कि Oral History Writing जो है वह एक रास्ता प्रदान करता है और वह एक तरीके का माध्यम है, एक रास्ता है कम्युनिटी को, समुदायों को एम्पावर्ड करने का, उन्हें सशक्त करने का, उन्हें मजबूत करने का, उन्हें स्ट्रांग बनाने का। उसके साथ-साथ उन्होंने कहा कि sometimes oral historians called interviewer by others, यानी कई बार यह होता है कि जो दूसरे हिस्टोरियंस हैं वह Oral History Writing से एसोसिएटेड हिस्टोरियंस को कहते हैं कि ये हिस्टोरियंस नहीं हैं, ये तो केवल और केवल इंटरव्यूअर हैं जो लोगों का इंटरव्यू लेने का काम करते हैं। लेकिन रोनाल्ड जे ग्रेले कहते हैं कि it is the matter of debate that they collect the data for oral history और they make oral history itself. कहते हैं कि देखो यह डिबेट का विषय है कि ओरल हिस्टोरियंस जो हैं अपने डेटा कलेक्ट करते हैं और फिर अपने ओरल सोर्सेज के माध्यम से अपनी Oral History खुद लिखते हैं। तो यह डिबेट का विषय हो सकता है।
उसके बाद यदि हम लोग बात करें base of sources and method of data collection के बारे में, देखिए सभी हिस्ट्री राइटिंग में जो है इन तीन चार बिंदुओं को आप जरूर पढ़ें, तभी जाकर के वो हिस्ट्री राइटिंग आपको समझ में आएगा। क्योंकि हिस्ट्री राइटिंग पूरे हिस्ट्री का जो है सबसे टफेस्ट मतलब पार्ट माना जाता है, जिसको समझने में बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न होता है। मुझे नहीं लगता है कि आप सभी को कन्फ्यूज़न होना चाहिए। बहुत इंटरेस्टिंग, मतलब मुझे जो लगता है कि ही पूरे इतिहास का जो है सबसे इंटरेस्टिंग और सबसे रुचिकर जो पार्ट है वह इतिहास लेखन ही है, हिस्ट्री राइटिंग ही है। ये तो बच्चों को सबसे पहले पढ़ाया जाना चाहिए। तो देखिए सभी हिस्ट्री राइटिंग में यह पढ़ाया जाता है कि आप उस हिस्ट्री राइटिंग के मेथड को फॉलो करके आप इतिहास लिखना चाहते हैं तो आप डेटा कलेक्शन कैसे करेंगे, आपका कौन-कौन सा मेथड होगा। तो उसी क्रम में यदि आप Oral History Writing के तहत आप हिस्ट्री लिखना चाहते हैं तो आप कैसे डेटा कलेक्ट करेंगे, कौन सा मेथड यूज करेंगे, वही हम लोग यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। ठीक है, जैसे पहला माध्यम पॉपुलर बिलीफ के माध्यम से जो है आप इसमें डेटा कलेक्ट कर सकते हैं। पॉपुलर बिलीफ क्या होता है साथियों? पॉपुलर बिलीफ का मतलब यह है कि कोई वैसी अवधारणा या कोई वैसा विश्वास या धार्मिक विश्वास भी हो सकता है, तो कोई ऐसा पॉपुलर बिलीफ है जो एक लंबे समय से चलता आ रहा है और हमने कभी उसकी जांच पड़ताल नहीं की। तो जब एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन से तीसरे जनरेशन, ऐसे जनरेशन बाय जनरेशन जब वो बिलीफ आगे बढ़ता चला जाता है तो एक समय के बाद वो बिलीफ पॉपुलर बिलीफ बन जाता है और उस पॉपुलर बिलीफ का प्रयोग Oral History Writing में बहुत महत्वपूर्ण स्रोत के रूप में किया जाता है, बड़े इंपॉर्टेंट सोर्स के तौर पे उसको यूज़ किया जाता है। जैसे समाज में अलग-अलग तरीके के बिलीफ हैं जिसका कोई साइंटिफिक टेम्परामेंट से हो सकता है लेना देना हो या फिर नहीं भी हो सकता है, तो उस पॉपुलर बिलीफ का प्रयोग जो है Oral History Writing में डेटा कलेक्शन के लिए या फिर सोर्सेज के लिए हम लोग यूज़ करते हैं। ठीक, जैसे आप अपने गांव में किसी पूर्वज से आप बात करें, बहुत बुजुर्ग व्यक्ति हैं, बहुत ओल्ड एज मैन हैं, तो आप उनसे बात करें तो आपको बताएंगे कि इस गांव में शुरू से या फिर हमारे समाज में शुरू से इस तरीके का मानना रहा है कि यह काम करने के बाद ही हमें इस काम की शुरुआत करनी चाहिए। तो एक बिलीफ बन जाता है और वही बिलीफ पॉपुलर बिलीफ हो जाता है।
तो उसका प्रयोग भी हम लोग Oral History Writing में सोर्सेज के तौर पे या मेथड ऑफ डेटा कलेक्शन के तौर पे कर सकते हैं। मेमोरी क्या होता है? मेमोरी भी एक प्रकार का Oral History Writing में महत्वपूर्ण सोर्स है, डेटा कलेक्ट करने का महत्वपूर्ण माध्यम है। मेमोरी का बेसिक अर्थ है, चूंकि Oral History Writing में हमारा सारा हिस्ट्री राइटिंग का जो सोर्स है वह ओरल सोर्स ही है। और ओरल सोर्स का मतलब क्या है? ओरल सोर्स और रिटन सोर्स दो टर्म है। तो ओरल सोर्स में किसी व्यक्ति से उसका हम लोग इंटरव्यू करेंगे, जो बोल करके आप कह सकते हैं कि कोई आदमी बोल रहा है तो आप उसको सुन करके, वही तो ओरल सोर्सेज हुआ। तो मेमोरी का मतलब क्या है कि जैसे आपके पास आपके गांव में कोई ऐसे व्यक्ति हैं जो मान लीजिए भारत की आज़ादी में लड़े हैं, मान लो 1947 के दौर के व्यक्ति हैं, और वो उन्होंने देखा है पार्टीशन का दंश देखा है, तो पार्टीशन का दंश जब देखा है तो उनके मेमोरी में वो तमाम सारी चीज़ें अभी भी कहीं ना कहीं मौजूद होंगी, मतलब यदि उनका मेमोरी ठीक ठाक है तब। तो उनके मेमोरी में पार्टीशन के जो दृश्य हैं वह कहीं ना कहीं किसी न किसी कोने में अंकित हैं। तो जब आप उनसे पार्टीशन पे बात करेंगे तो पार्टीशन पे हिस्ट्री लिखने के लिए Oral History, ओरल मेथड का प्रयोग करके हिस्ट्री लिखने के लिए आप उनके मेमोरी में मौजूद ऐतिहासिक घटनाओं का चित्रण जो है, उनका जो पिक्चर है, उनका जो एक मेमोरी में जो चीज़ें चलती आ रही लंबे समय से, आप उनके मेमोरी में मौजूद घटनाओं का प्रयोग अपने Oral History में कर सकते हैं। और यह बहुत महत्वपूर्ण सोर्स होता है Oral History Writing में। तो इस मेमोरी का प्रयोग भी हम लोग कर सकते हैं। उसके अलावा मिथ, जैसे बहुत तरीके का मिथ भी हमारे समाज में व्याप्त होता है। जैसे कि उदाहरण के तौर पे जब हम लोग रोड पे चल रहे होते हैं तो अचानक से कोई बिल्ली क्रॉस करती है, तो एक मिथ बनाया गया है कि भैया आप क्रॉस करेंगे तो फिर आपके साथ अच्छा नहीं होगा। तो आप कभी क्रॉस करके देखिए, उसके बाद फिर आपको पता चलेगा कि हाँ ये सच में मिथ है या फिर इसमें कोई साइंटिफिक टेम्परामेंट एग्जिस्ट करता है। तो आप देखेंगे कि वह एक तरीके का मिथ है। हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि हमने पार करके देखा है, आप भी करके देख सकते हैं। तो मिथ भी जो है वह Oral History Writing में या फिर ओरल सोर्सेज के तौर पे उसका प्रयोग हम लोग करते हैं। तो मिथ भी हमारे लिए Oral History में मददगार साबित होगा। उसके साथ साथ आइडियोलॉजी, कोई वैसा विचार जो है, कोई वैसी विचारधारा, कोई वैसा फिलोसॉफिकल फाउंडेशन जो एक लंबे समय से चलता रहा है हमारे समाज में और जिसका कोई डॉक्यूमेंट नहीं है, कोई किताब में वो बातें नहीं लिखी गई हैं, लेकिन मतलब किताब में नहीं लिखी गई है, लेकिन जनमानस के चेतना में, उसके दिमाग में, उसके स्मृति पटल में कहीं ना कहीं वो चीज़ें मौजूद हैं, वो विचार मौजूद है और समाज का वो जो व्यक्ति है जनरेशन बाय जनरेशन उस विचारधारा से प्रभावित होता रहा है। तो किताब में मौजूद हो या ना हो, लेकिन जनमानस के चेतना में वो चीज़ मौजूद है तो वह भी हमारे लिए ओरल सोर्सेज के तौर पे हम लोग उसका प्रयोग कर सकते हैं और Oral History में, हिस्ट्री राइटिंग में उसे लिखने के लिए हम उस आइडियोलॉजी का और जनमानस की चेतना में जो व्याप्त और जो मौजूद विचार है उसका प्रयोग एक सोर्स के तौर पे कर सकते हैं। उसके साथ साथ परसेप्शन भी डेटा कलेक्शन का इसमें माध्यम हो सकता है। परसेप्शन क्या होता है? परसेप्शन एक तरीके का अवधारणा। परसेप्शन पॉजिटिव भी हो सकते हैं, परसेप्शन निगेटिव भी हो सकता है। परसेप्शन का मतलब हमेशा हम लोग निगेटिव ही सोचते हैं। परसेप्शन किसी के बारे में पॉजिटिव भी तो हो सकता है, आप पॉजिटिवली उससे अफेक्टेड हैं तो आप एक अवधारणा बना चुके हैं उसके बारे में कि वो बिल्कुल बहुत शानदार आदमी है, तो आपका बायसनेस भी वहाँ पे काम करता है। तो आप पॉजिटिवली बायस्ड हैं तो उसके लिए पॉजिटिव परसेप्शंस आपके पास होंगे। आप निगेटिवली बायस्ड हैं तो निगेटिव परसेप्शंस होंगे उसके लिए, या फिर जो आप परसेप्शंस क्रिएट करेंगे उसमें निगेटिविटी देखने को मिलेंगी। तो परसेप्शंस भी हमारे समाज में अलग-अलग तरीके के परसेप्शंस चलते आ रहे हैं। जैसे जब हमारा समाज जो है, हम लोग जब फेमिनिज्म की बात नहीं कर रहे थे, जब इक्वलिटी फ्रेटर्निटी की बात नहीं हो रही थी, ब्रदरहुडनेस की बात नहीं हो रही थी, तो समाज के अलग-अलग लोगों के लिए, अलग-अलग लिंग के लिए, अलग-अलग जाति के लोगों के लिए अलग-अलग परसेप्शंस हमारे समाज में व्याप्त थे। जैसे समाज के किसी खास वर्ग को शिक्षा प्राप्त नहीं करना चाहिए, उन्हें ऊपर के तीन वर्णों के ऊपर ही निर्भर रहना चाहिए। इस तरीके के परसेप्शंस, अब परसेप्शंस कह सकते हैं क्या, इसको थ्योरेटिकल पूरा बेस दिया गया। बहुत सारे रिलीजियस स्क्रिप्चर्स में यह बातें लिखी गई और इसको तो पूरे तरीके से थ्योरेटिकल बेस दिया गया। लेकिन आप देखेंगे तो ये कहीं ना कहीं एक परसेप्शन था, क्यों नहीं करना चाहिए, और कोई व्यक्ति शिक्षा ग्रहण कर लेगा तो क्या दिक्कत है। या फिर हम लोग महिलाओं को लेकर के जो बायस्ड रहे, हमारा समाज हमेशा से पैट्रियार्कल रहा, कुछ पीरियड में हम लोग मैट्रियार्कल भी रहे। जैसे ऋग्वैदिक फेज है, उसमें हमें मैट्रियार्कल सोसाइटी के भी लक्षण देखने को मिलते हैं। तो हमेशा से एक जैसा नहीं रहे, चूँकि भारत इतना बड़ा रहा है और भारत के अलग-अलग भूभाग का अलग-अलग हिस्ट्री रहा है। लेकिन यदि हम लोग एक सामान्य अवधारणा बनाना चाहें तो हमारा समाज जो हमारा ही नहीं पूरे दुनिया का समाज जो है लगभग शुरुआती दौर में अपने स्वभाव में, अपने नेचर में पैट्रियार्कल रहा है। तो जब पैट्रियार्कल समाज रहा तो उसने महिलाओं के लिए निगेटिव परसेप्शंस क्रिएट किए कि महिलाओं आ, मतलब बायोलॉजिकली बहुत कमज़ोर होती हैं, उन्हें सेना में नहीं जाना चाहिए, उन्हें घर का काम करना चाहिए, वो बाहर काम नहीं कर सकती हैं। लेकिन आज आप देखेंगे तो आप देखिए हमारे समाज की महिलाएं स्पोर्ट्स में कितना अच्छा कर रही हैं, क्रिकेट में अच्छा, मतलब स्पोर्ट्स में तो क्रिकेट भी काउंट हो गया ना, कबड्डी कर सकते हो आप, मुक्केबाजी कर सकते हो, तीरंदाजी कर सकते हो, पहलवानी में कर सकते हो, इन तमाम सारे चीज़ों में सेना में आप देख सकते हैं, फाइटर जो प्लेन है वो चला रही हमारी महिलाएं, एयरफोर्स में बहुत सारे लोग हैं, मतलब उनको अपॉर्चुनिटीज़ दिया गया। तो वो परसेप्शंस और जो मिथ चलता आ रहा था उसको डिस्ट्रॉय किया उन्होंने। तो यह परसेप्शन भी जो है कहीं ना कहीं Oral History Writing में हमें मदद करता है हिस्ट्री लिखने में। तो परसेप्शंस अलग-अलग तरीके के हो सकते हैं। कंससनेस, देखो कंससनेस और मेमोरी में आप कंफ्यूजन हो सकता है, लेकिन बिल्कुल वही बात है, कंससनेस का मतलब और मेमोरी का क्या मतलब होता है, दो बातें। देखो कंससनेस का मतलब यह है, मेमोरी का मतलब आपको वो चीज़ें याद हैं बस कि ये घटना घटी। तो ये भी हो सकता है कि जब वो चीज़ें आपको याद हों तो आपका जो कंससनेस लेवल है वह किस लेवल का था ये भी डिपेंड करता है, और आज जो आपका कंससनेस लेवल है वो किस लेवल का है ये अलग वेरी कर सकता है। या फिर आप किसी घटना को देख रहे थे तो क्या आप केवल, मतलब ऐसा हो सकता है कि आप केवल घटना को देख रहे थे बस, या दूसरा ये हो सकता है कि आप बिल्कुल चेतन अवस्था में, मतलब बिल्कुल कंससनेस के साथ आप उसको देख रहे थे, तो आप केवल देख रहे थे और कंससनेस के साथ देख रहे थे, इन दोनों को जब आप एक्सप्लोर करेंगे और इन दोनों को जब आप लिखेंगे तो आपका डेटा वेरी कर जाएगा। क्योंकि जब आप कंससनेस के साथ आएंगे तो फिर आप पूरे देखेंगे समाज को, फिर आप अपने हिसाब से ऑब्जर्व करेंगे और फिर उस हिसाब से आप बात को रखेंगे। तो कंससनेस आपकी चेतना में जो चीज़ें रही हैं वह भी कहीं ना कहीं Oral History Writing में ओरल सोर्सेज के तौर पे हम लोग प्रयोग कर सकते हैं। तो ये डेटा सोर्सेज के लिए था, ज़्यादा हो गया ठीक है, लेकिन समझना ज़रूरी है। सब्जेक्ट मैटर और कंटेंट की बात करें, ये प्रत्येक हिस्ट्री राइटिंग में ज़रूरी होता है समझना कि Oral History Writing का सब्जेक्ट मैटर क्या हो सकता है या सेंट्रल सेंट्रल सब्जेक्ट क्या हो सकता है। थीम ये हो सकता है कि Oral History Writing में जो है किन के बारे में लिखा गया, नेग्लेक्टेड और इग्नोर्ड पॉपुलेशन के बारे में। देखिए नेग्लेक्टेड और इग्नोर्ड पॉपुलेशन का मतलब क्या है, जैसे कि समाज में आ, अलग अलग लोगों के लिए सोसाइटी में हिस्ट्री राइटिंग लिखा गया। जैसे सबाल्टर्न में आप देखेंगे कि लोअर क्लास को, लोअर कास्ट को सेंटर में रख करके फिर लिखा गया। मार्क्सिस्ट वर्ग ने जो है क्लास स्ट्रगल को सेंटर में रख के लिखा। अम्बेडकराइट स्कूल ने जो है कास्ट स्ट्रगल को सेंटर में रख करके लिखा। नेशनलिस्टों ने जो है नेशन को सेंटर में रख करके लिखा। तो इसी तरीके से सभी हिस्ट्री राइटिंग के स्कूल्स के जो लोग रहे, हिस्टोरियंस रहे, उन्होंने अपने अपने हिसाब से सेंट्रल थीम बनाए कि इसको सेंटर में रख करके लिखेंगे। तो जब Oral History Writing की बात आई तो इसमें आ, किसको सेंटर में रख करके लिखा जाए, तो इसमें लिखा गया नेग्लेक्टेड पॉपुलेशन का, यानी समाज का वह आ, हिस्सा जो नेग्लेक्टेड रहा है, जिसको आप काउंट भी नहीं करते हैं कि ये हमारे समाज का हिस्सा है। जैसे बहुत सारे हमारे समाज में जातियां हैं, जनजातियां हैं, जैसे जो नोमेडिक्स ट्राइब हैं, नोमेडिक्स ट्राइब हैं, नोमेडिक ट्राइब्स जो हैं वो इधर से उधर घूमते रहते हैं, यानी आज यहाँ है, कल यहाँ है, परसों यहाँ है। तो यह किसी भी समाज का एक अस्थायी हिस्सा नहीं है, तो इनको हम लोग नेग्लेक्ट करके ही चलते हैं। तो एक नेग्लेक्टेड पॉपुलेशन ऐसा हम लोग समझने की कोशिश कर रहे हैं। तो नेग्लेक्टेड पॉपुलेशन वह भी हो सकता है जो समाज में तो है लेकिन उसको हमेशा से इग्नोर किया गया है। तो वह भी हो सकता है कि किसी गांव में वो कोई खास जाति है या कोई खास रिलीजन के लोग हैं, तो उस गांव में मौजूद तो रहे हैं हमेशा से, लेकिन जब जब हिस्ट्री राइटिंग लिखा गया तो उनको इग्नोर किया गया, उनको नेग्लेक्ट किया गया कि इनको इनको बारे में लिखने की क्या ज़रूरत है। तो वह जो नेग्लेक्टेड पॉपुलेशन है, वह जो इग्नोर्ड पॉपुलेशन है, उसी को सेंटर में रख करके लिखा गया Oral History Writing में। उसके साथ साथ लोकल कम्युनिटी को सेंटर में रख करके लिखा गया, ठीक है, लोकल कम्युनिटी को रख, सेंटर में रख करके लिखा गया। जब देखिए local history writing जब शुरू हो रहा है तो एटीन्थ और नाइनटीन्थ में कौन कर रहे हैं, लोकल एलिट्स। और उसमें क्या लिखा जा रहा है, लोकल एलिट्स ने जब लिखना शुरू किया तो उन्होंने ज़्यादा से ज़्यादा अपने बारे में लिख दिया। तो पता चला कि मतलब औद्योगिकरण के बाद जो एक माइग्रेशन हुआ था, कल्चरल माइग्रेशन जो हुआ और कल्चरल जो एसिमिलेशन हुआ, नए नए एलिमेंट्स चल करके आए, तो वहाँ से जो व्यक्ति उठ करके कंपनी में और फैक्ट्री में, इंडस्ट्री में जो काम करने के लिए गया था, उसके अंदर कल्चरल चेंजेज कैसे आए, उसको लिखने के लिए लोकल हिस्ट्री शुरू हुआ था। लेकिन लोकल एलिट्स जो है आगे चल करके अपने बारे में ही लिखने लगे, और जब अपने बारे में लिखने लगे तो फिर मतलब अपने बारे में कोई लिखेगा तो सामान्य तौर पे आप यह समझ सकते हैं कि वह अपने बारे में आलोचना करके नहीं लिखेगा या निगेटिव चीज़ों को नहीं लिखेगा। इसीलिए आप देखेंगे कि local history writing का आगे जब क्रिटिसिज्म होता है तो कहते भी हैं कि भैया इसमें जो है हम लोग तो वादा किए थे कि लोकल कम्युनिटी का लिखेंगे और लोकल एरिया का लिखेंगे, लेकिन यहाँ पर जो है सामंती मूल्य हमें देखने को मिल रहे हैं और लोकल एलिट्स ने ही अपनी पूरी की पूरी कहानी लिख दी है, इसीलिए फिर Oral History Writing शुरू होगा। तो इसमें लोकल कम्युनिटी के बारे में लिखा जाएगा। लोकल एरिया के हिसाब से, चूंकि लोकल एरिया में ही लिखा जाएगा, हमने बताया भी था कि लोकल हिस्ट्री लोकल एरिया से शुरू हुआ है, तो ये तो इसका पार्ट रहेगा ही।
In this community become their historian itself. देखो इसका एक फ़ायदा क्या है Oral History Writing का, कि आपके कम्युनिटी के बारे में हिस्ट्री नहीं लिखा गया है और आप उस कम्युनिटी के बहुत पढ़े लिखे व्यक्ति हुए आज, आज के दौर में, तो आप क्या करेंगे, आप अपने कम्युनिटी का हिस्ट्री लिखिए, आप अपने बुजुर्गों से बातचीत कीजिए, उनसे पूछिए कि कैसा उनके कास्ट का, कैसा उनके क्लास का हिस्ट्री रहा है, तो आप उसको लिख सकते हैं अपने हिसाब से। तो एक पॉजिटिव पॉइंट है कि आपको दूसरे हिस्टोरियन के ऊपर डिपेंडेंट नहीं रहना कि भैया आप मेरा हिस्ट्री लिखिए, आप खुद से भी लिख सकते हैं। Oral History Writing का ये लिबर्टी है। उसी तरीके से जो है, आ, जब यहूदियों को मारा जा रहा था तो लगभग सत्तर हजार यहूदी जो है उनको यूनाइटेड स्टेट्स में ले जाया गया और वहाँ पर अभी एक म्यूजियम है, होलोकास्ट मेमोरियल म्यूजियम, वहाँ पर सत्तर हजार ज्यूज से जो मतलब सत्तर हजार ज्यूज जो सर्वाइवर्स थे उनसे बातचीत की गई और उनके बातचीत को जो है वो रिकॉर्ड कर करके इस मेमोरियल म्यूजियम में रखा गया है, जो अभी ओरल सोर्सेज के तौर पे कोई व्यक्ति उस पर रिसर्च करता है तो उसका प्रयोग करता है। क्रिटिसिज्म की बात करें, देखो Oral History Writing के बहुत सारे, अ, पॉइंट्स हैं, मतलब अच्छी बातें हैं, लेकिन उसका क्रिटिसिज्म भी है, कई लोगों ने किया है। जैसे Oral History Writing के बारे में रोंकेनियन ट्रेडिशन के लोग यह मानते हैं कि भैया मतलब इसमें जो है प्राइमरी सोर्सेज और कुछ ऐसा तो है ही नहीं, ठीक, क्यों? क्योंकि रोंकेनियन ट्रेडिशन के जो परंपरा के जो लोग हैं उन्होंने सेमिनार्स की शुरुआत करवाई थी कॉलेज में, यूनिवर्सिटीज़ में, और वो लोग मानते थे कि हिस्ट्री लिखना है तो केवल और केवल प्राइमरी सोर्स पे डिपेंडेंट रहिए। ओरल टेस्टिमनी, वो कहते हैं कि ओरल टेस्टिमनी जो है वो तो दुनिया का सबसे घटिया टेस्टिमनी है हिस्ट्री लिखने के लिए, रोंकेनियन लोग। तो रोंकेनियन लोग ये भी मानते थे कि भैया जो आपको दिख रहा है वही है और जो नहीं दिख रहा है वो नहीं है। तो रोंकेनियन ट्रेडिशन का अपना आलोचना हो सकता है, लेकिन रोंकेनियन ने जब Oral History Writing के हिस्टोरियंस की आलोचना की तो उन्होंने कहा कि इनके यहाँ तो प्राइमरी सोर्स, सेकेंडरी सोर्स ऐसा कुछ है ही नहीं मसला, आप इंटरव्यू लीजिए तो फिर आप डायरेक्टली लिख दीजिए, उसमें क्रॉस सेक्शनल रिसर्च नहीं हो सकता, आप क्रॉस चेक नहीं कर सकते हैं। इसीलिए कह रहे हैं कि ओरल टेस्टिमनी जो है वो सबसे घटिया चीज़ होता है Oral History Writing में, मतलब चूंकि ओरल टेस्टिमनी को ही आधार बना करके लिखा जाएगा Oral History. उसके अलावा आ, जो मॉडर्न वेस्ट के लोग थे, जो वहाँ के पढ़े लिखे लोग थे, वो मानते थे कि मतलब रोंकिनियन ट्रेडिशन से जुड़े लोग कि जो चीज़ नहीं लिखी गई है वो कभी एग्जिस्ट करती ही नहीं थी, मतलब जो लिखा गया है वही एग्जिस्ट करता है, जो नहीं लिखा गया है वो एग्जिस्ट नहीं करता है। इसी क्रम में हीगल ने 1931 में बात भी कही कि अफ्रीका जो है, अफ्रीका के बारे में नहीं लिखा गया था, तो इन्होंने कह दिया कि अफ्रीका जो है दुनिया का कोई भी हिस्टोरिकल पार्ट नहीं है।
आगे चल करके ह्यूज ट्रेवर रोपर ने 1965 में कहा, इस, इन्होंने भी सेम बात कही कि अफ्रीका का कोई भी इतिहास नहीं है, मतलब और फिर साथ में कहा कि ये हो सकता है भविष्य में कि यूनिवर-, मतलब यूनिवर्सिटी में अफ्रीकन हिस्ट्री पढ़ाया जाने लगे और उसको सिलेबस में शामिल किया जाए, बट अभी के दौर में right now that is the history of Europeans in Africa, यानी अभी के दौर में जो अफ्रीका का हिस्ट्री हमारे पास मौजूद है वो अफ्रीका का हिस्ट्री नहीं है, बल्कि वह यूरोपियंस का हिस्ट्री है और उन यूरोपियंस का हिस्ट्री है जो अफ्रीका में रहे हैं। इसके साथ साथ ए जे पी टेलर ने कहा, I am doubtful in oral history writing because chronology is uncertain, data are unsupported, it can be practice at very small level. तो ए जे पी टेलर ने भी इसका क्रिटिसिज्म किया और बोला कि मुझे तो बहुत संदेह है, और संदेह होना भी चाहिए। ये कह रहे हैं कि Oral History Writing में जो है क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर आप मेंटेन नहीं कर सकते हैं, यानी क्रोनोलॉजी जो है अनसर्टेन है, मतलब आज का हिस्ट्री मिल रहा है फिर कल का नहीं मिलेगा। मान लो कल का हिस्ट्री के लिए आप डेटा कलेक्ट करने गए, इंटरव्यू लेने गए और उस उम्र का व्यक्ति मौजूद नहीं है, या फिर, अ, उस दौर के बारे में जानकारी आपको नहीं मिल रही, चूँकि आप ओरल सोर्सेज पे ही निर्भर हैं, तो क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर आप नहीं मेंशन कर, मतलब मेंटेन कर सकते हैं। तो ए जे पी टेलर कह रहे हैं कि मुझे संदेह है क्रोनोलॉजी को लेकर के। उसके साथ साथ कह रहे हैं डेटा भी जो है पूरी तरीके से अनसपोर्टेड है, यानी मतलब पूरी तरीके से डेटा जो है, अ, जैसे मान लीजिए कि ए बी सी ऐसे हम लोग तो ए से सी तक पहुंचना है, तो कह रहे हैं कि ए का डेटा मिल रहा है, बी का मिल ही नहीं रहा, फिर सी का मिल रहा है, तो कह रहे हैं डेटा अनसपोर्टेड है, यानी ए बी सी का हिस्ट्री लिखना हो तो क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर तो टूटेगा ही, साथ ही साथ डेटा भी अनसपोर्टेड होगा। तो ये दोनों पॉइंट जो है एक दूसरे से कोरिलेटेड है। It can be practice at very small level. हमने पहले ही कहा था कि चूंकि यह local history का पार्ट है और इसका local history का तीन पार्ट है, एक तो खुद local history और उसके बाद Oral History और माइक्रो हिस्ट्री, यानी यह जब भी होगा तो स्मॉल लेवल पे ही होगा। हमने ऊपर में ही पढ़ा कि लोकल रीजन मतलब ज्योग्राफिकली लोकल, छोटे स्मॉल कस्बा, स्मॉल इलाका के बारे में, ठीक है। तो जब यह आलोचना की गई तो ओरल हिस्टोरियंस जो है, आ, उन्होंने फिर से जवाब दिया, और जवाब देने में देखिए इसमें Oral History Writing में मूल तौर पे जो है यदि दो हिस्टोरियंस का नाम याद करना चाहें तो आप दो का नाम ज़रूर याद कर लीजिए। एक का नाम याद कर लीजिए पॉल थॉम्पसन और एक का नाम याद कर लीजिए जॉन वंसीना। इन दो व्यक्ति का नाम आप ज़रूर याद कीजिए। हमने ऊपर में कहा भी था कि हम लोग पढ़ेंगे इससे जुड़े हिस्टोरियंस के बारे में, तो इन दो का नाम ज़रूर याद रखिए, पॉल थॉम्पसन, जॉन वंसीना। और आगे हॉपकिंस और फिनबर्ग भी आप याद कर सकते हैं, वो भी इससे जुड़े हुए व्यक्ति हैं।
तो इन्होंने किताब लिखी पॉल थॉम्सन ने, the voice of the past oral history, ये 1978 में लिखा इन्होंने, ठीक है। 1978 में जब यह किताब लिखा तो यह किताब किसने लिखा था? इस किताब का जो आर्गुमेंट है वह कह रहे हैं कि this approach is emotional and theoretical both, old historians are getting grant that's they are offended, they are angry because this writing is emerging as new style, that's why they, they मतलब they, uh, call us the man who walks in the street with tape recorder. ये कह रहे हैं पॉल थॉम्सन कि देखो पहले जो था बड़े-बड़े हिस्टोरियंस जो थे अलग-अलग स्कूल के, उनको बहुत बड़ा-बड़ा ग्रांट मिल रहा था हिस्ट्री लिखने के लिए। अब जो क्या हुआ, चूंकि हम लोग माइक्रो लेवल पे काम कर रहे हैं, लोकल कम्युनिटी का, इग्नोर्ड पॉपुलेशन का लिख रहे हैं, तो अब उनका ग्रांट हमें मिलने लगा है और उनको डर सताने लगा है कि भैया Oral History Writing तो है, एक तो न्यू हिस्ट्री राइटिंग स्टाइल के रूप में ये मतलब आगे बढ़ता जा रहा है। तो इसीलिए जो पुराने हिस्टोरियंस हैं अलग स्कूल से जुड़े हुए, जो इस्टेब्लिश्ड स्कूल है, उनको इस बात का खौफ है कि भैया हम लोग का ग्रांट न छीन जाए, इस वजह से वो हमारी आलोचना कर रहे हैं, ऐसा पॉल थॉम्सन ने कहा। जॉन वंसीना अपनी किताब उन्होंने, अ, जो है मूल तौर पे अपना काम जो किया है, अपना रिसर्च किया है, वो हिस्ट्री ऑफ अफ्रीका पे किया है। वो कहते हैं कि देखो ओरल सोर्सेज जो है वह अपने पास्ट को, यानी यदि आप रिकंस्ट्रक्शन ऑफ द पास्ट चाहते हैं तो आपको ओरल सोर्सेज पे निर्भर रहना चाहिए, ओरल सोर्सेज ही मेन सोर्स है। उसके साथ साथ कहते हैं कि ओरल सोर्सेज का जो इम्पोर्टेंस है वो टाइम के हिसाब से वेरी भी किया है, और ये कहते हैं कि यह बिल्कुल उतना ही महत्वपूर्ण है जितना रिटन सोर्सेज है। और पास्ट से प्रेजेंट तक का इन बीच में जो है कम्युनिकेट करने के लिए, जो मैसेज डिलीवर करने के लिए है, वह ओरल सोर्सेज ही सबसे इम्पोर्टेंट सोर्स है। और वो कहते हैं कि ओरल सोर्सेज बिल्कुल वैसा है, ऐसा नहीं रिटन सोर्सेज की तरह है कि आप लिख रहे हैं तो आप ही केवल, मतलब ओरल, अ, रिटन सोर्सेज में क्या होता है, जैसे मान लो कि रोमिला थापर लिख रही हैं तो अपना ओपिनियन दे रही हैं, वो अकेले ही लिख रही हैं, वो अकेले ही बोल रही हैं, उनका अकेले ही ओपिनियन आ रहा है। ओरल सोर्सेज में क्या हो रहा है कि भैया यहाँ पर कलेक्टिव एफर्ट है, एक आदमी नहीं है, कई सारे, एक है, दो है, तीन है, चार है, पाँच है, छः लोग हैं, इस तरीके से, और एक आदमी इंटरव्यू लेने वाला है, तो ये छः आदमी बोल रहा है, एक सोर्स नहीं है यहाँ पर कि जैसे यहाँ पे केवल ये बोल रही थी। इसलिए इन्होंने कहा कि ओरल सोर्सेज जो है, Oral History Writing जो है, इसमें मेन सिंगर के साथ साथ बाकी के उसके जो सहयोगी गायक हैं, सहयोगी सिंगर्स हैं, वो भी गाते हैं। लेकिन रिटन हिस्ट्री में जो है, रिटन सोर्सेज में जो है, एक मेन हिस्टोरियन केवल लिखता है, वही गाता है।
देखो एसोसिएटेड हिस्टोरियंस की बात करें और उनके किताब की बात करें इस हिस्ट्री राइटिंग से, तो आप देख लीजिए पहला व्यक्ति है पॉल थॉम्सन, 1978 में किताब लिखी है the voice of the past oral history. ये रिप्लाई में लिखा था किसके लिए, पॉजिटिविस्ट और रोंकेनियन historiography ने जो आलोचना की थी उनको जवाब देने के लिए किताब लिखा था 1978 में। जॉन वंसीना ने 1985 में किताब लिखा ओरल ट्रेडिशन एज हिस्ट्री। इसमें बताया इन्होंने कि ओरल सोर्सेज जो हैं वो सबसे ज़्यादा रिच सोर्सेज हैं, उनको रिच सोर्सेज माना जाना चाहिए। उसके साथ उन्होंने किताब लिखा paths in the rain forest 1990 में। इसमें बताया उन्होंने प्री कॉलोनियल हिस्ट्री के बारे में जो सेंट्रल अफ्रीका से जुड़ा हुआ है। उसके बाद अलेजांड्रो पोर्टेली है, 1991 में किताब लिखा इन्होंने the death of Luigi Trastulli and other stories. इसमें जो है यूएस का एक कम्युनिटीज़ है, लोकल कम्युनिटीज़ जो नेग्लेक्टेड और इग्नोर्ड पॉपुलेशन रहा है, अपलेंसियन कम्युनिटीज़, उसके बारे में इन्होंने लिखा है। डेविड के डनवे हैं, विला के वरुण हैं, इन दोनों ने एडिट किया है इस किताब को। Oral history नाम है किताब का, 1984 में और 1996 में दो बार आया है। Essay on oral history in various countries, यानी यह जो किताब है उसमें Oral History Writing के ऊपर एसेज लिखा गया है अलग-अलग कंट्री से जुड़ा हुआ। लुइसा पैसरिनी की बात करें 1984 में इन्होंने किताब लिखी फासिज्म इन पॉपुलर मेमोरी, यह भी किताब Oral History से जुड़ा हुआ है। देवरा बेबर्स की बात करें तो इन्होंने और डार्क स्वीट वाइट गोल्ड्स ऐसा करके इन्होंने किताब लिखा 1994 में। देवोरा लैमवेंसन एस्ट्राडा, इन्होंने किताब लिखा ट्रेड यूनियनिस्ट अगेंस्ट टेरर 1994 में। रैफल सैमुअल्स हैं थिएटर्स ऑफ मेमोरी 1995। किम लैसी रोजर्स हैं राइटियस लाइफ्स 1995 में। International journal of oral history, इसको भी आप देख सकते हैं Oral History Writing के लिए। हिस्ट्री वर्कशॉप्स जर्नल्स को देख सकते हैं। उसके अलावा ब्यूरो ऑफ मिलिट्री हिस्ट्री, ये इसमें 1700 इंटरव्यू यानी 1700 इंटरव्यूज पड़े हुए हैं। आ, किसके? प्रथम विश्व युद्ध में जो आ, लोग जो उसमें लड़े हैं, वेटरन्स जो उसके मिलिट्री मैन रहे हैं, उनका जो है इंटरव्यू इसमें मौजूद है 1700 लोगों का, और इसको 2003 में रिलीज भी किया गया था। उसके अलावा 1998 और 1999 में बीबीसी ने जो है एक प्रोग्राम चलाया द सेंचुरी स्पीक्स सीरीज के नाम से, और इसमें इन्होंने बहुत सारे लोगों का रिकॉर्ड किया, ऑडियो रिकॉर्ड किया, जो आगे चल करके Oral History Writing में सोर्सेज के तौर पे प्रयोग में लाया जा रहा है। ब्रिटिश लाइब्रेरी साउंड आर्काइव की बात करें तो यहाँ पर भी Oral History का कलेक्शन रखा गया है। अभी के दौर में यदि बात करें तो देखिए बहुत सारे फॉर्मल और बहुत सारे इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं वो ब्रिटेन में काम कर रहे हैं, अमेरिका में, अर्जेंटीना, ब्राज़ील, मेक्सिको, Russia, South Africa, Spain, Sweden और इसके अलावा बहुत सारे देश में अलग अलग कॉन्फ्रेंसेज हो रहे हैं और अब धीरे धीरे कर कर के जो है इंटरनेशनल पॉपुलैरिटी भी इसे मिल रही है और निश्चित तौर पे जो है अभी के दौर में हिस्ट्री राइटिंग ट्रेंड के रूप में यह उभरा है, इमर्जिंग ट्रेंड है। आप इसके तहत काम भी कर सकते हैं, बहुत सारे यूनिवर्सिटीज़ में इस पर काम हो रहा है। चैलेंजेस की बात कर लेते हैं जो कि लास्ट है। यदि Oral History Writing के चैलेंजेस की बात करें तो देखिए, यदि आप इस आ, इस पीढ़ी में, सॉरी, इस ऑर्डर में या इस, इस हिस्ट्री राइटिंग से आ, जुड़ा हुआ हिस्टोरियन बनना चाहते हैं तो यह आपके लिए चैलेंजेज है, आप इसको निपटाइए। क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर को आप लोग मेंटेन कीजिए, ये बहुत बड़ा चैलेंज है। साइंटिफिक बनाइए, क्योंकि जब Oral History शुरू हुआ तो इसमें मूल तौर पे जो है नॉन प्रोफेशनल लोग ही इसकी शुरुआत किए थे शुरू से। तो नॉन प्रोफेशनल लोग किए थे तो बहुत ज़्यादा साइंटिफिक मेथड्स वगैरह ये तम, ये तमाम सारी चीज़ इसमें यूज़ नहीं किए गए। इसीलिए यह Oral History Writing का एक चैलेंज है कि आप इसे साइंटिफिक बनाएं, यानी Oral History Writing में साइंटिफिक जो टेम्परामेंट है उसके साथ उसको लिखें, उसके कंटेंट को जनता के सामने, रीडर्स के सामने आप प्रस्तुत करें। एरिक हॉब्सबॉम कहते हैं कि जो ज़्यादातर Oral History है वो आज के दौर में पर्सनल मेमोरी पे भी लिखा जा, पर्सनल मेमोरी पे ही लिखा जा रहा है, जो कि सबसे ज़्यादा अनरिलायबल मीडियम है। जैसे आप मतलब आप अपनी कम्युनिटी के बारे में बता रहे हैं तो हो सकता है आप कम्युनिटी से पॉजिटिवली बायस्ड हो, तो बहुत निगेटिव घटनाएँ रही हो या निगेटिव उनका रोल रहा हो, तो आप जब पर्सनल मेमोरी आपका कोई इंटरव्यू करेगा तो आप वो चीज़ बताएंगे नहीं, एक्चुअल चीज़ें, तो वह जो होगा वो अनरिलायबल मीडियम हो जाएगा। इसलिए कह रहे हैं कि इसको भी आ, थोड़ा चेंज करने की ज़रूरत है, यह एक प्रकार का चैलेंज है। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि oral history is not only to collect the facts but also to understand the brain, to know how common people reacts bigger events and how people establish their myth as history. यानी उन्होंने कहा कि देखो Oral History Writing जो है केवल फैक्ट कलेक्ट करने का नाम नहीं है, केवल इंटरव्यू कंडक्ट करने का नाम नहीं है, बल्कि Oral History Writing एक वैसे दिमाग को, एक वैसे ब्रेन को ट्रेन करने की ज़रूरत है, ट्रेनिंग देने की ज़रूरत है, प्रशिक्षण देने की ज़रूरत है, जिसमें वो लोग यह समझ सकें कि इतिहास में बड़ी से बड़ी जो घटनाएं घटी उन घटनाओं को लेकर के उस दौर के कॉमन लोगों ने क्या सोचा है। यह Oral History Writing का मुख्य हिस्सा होना चाहिए। इसके साथ साथ Oral History Writing का मुख्य हिस्सा यह भी होना चाहिए कि कैसे गांव के, समाज के, देश के या किसी अन्य कम्युनिटी के लोगों ने अपने मिथ को एक इतिहास के तौर पे स्थापित करने का काम किया है। यह भी Oral History Writing का मुख्य हिस्सा होना चाहिए। उसके साथ साथ यह भी होना चाहिए कि आप रिव्यू कर सकें, रीचेक कर सकें और उसको ज़्यादा से ज़्यादा रिलायबल बना सकें। किसको? अपने मेमोरी को, यानी जो जिन लोगों से आप डेटा कलेक्ट करने हैं तो उनके मेमोरी से जो चीज़ें आ रही हैं सोर्स के तौर पे ओल्डर जनरेशन का, उसको आप रीचेक कीजिए, रिव्यू कीजिए, क्रॉस चेक कीजिए और उसको ज़्यादा से ज़्यादा रिलायबल बनाइए ताकि Oral History Writing और ज़्यादा आगे बढ़ सके। बाकी साथियों इसमें और कुछ आ, आ, सवाल हो आप सभी का तो आप लोग बिल्कुल पूछ सकते हैं हमसे। जहाँ तक संभव था हमने इसको एक्सप्लेन करने का, समझाने का काम किया है। यदि आपको अभी भी कोई कंफ्यूजन है, कोई सुझाव है या फिर कुछ एक्स्ट्रा आपको लगता है कि इसमें और कुछ जुड़ना चाहिए था जो हमसे छूट गया है, तो कमेंट सेक्शन में आपका स्वागत है। मैं फिर से एक बार आपको पहले ही thank you बोल दे रहा हूँ और आप इतनी देर तक हमारे साथ जुड़े रहे, ध्यान से आपने सुना, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में।